Friend, welcome to export import learning channel. आज के सेशन में हम जानेंगे कि डिस्पैच एक्टिविटी के बाद में जो प्रोसीजर होता है custom clearance का और उसके बाद शिपमेंट सेल होने का, उसमें क्या-क्या स्टेप्स का हमें ध्यान रखना पड़ता है और कौन-कौन से डिपार्टमेंट इसमें इन्वॉल्व होते हैं, वो हम इस सेशन में जानेंगे। जैसा कि प्रीवियस सेशन में हमने जाना था कि जब हमारे पास कोई परचेज ऑर्डर आता है तो परचेज ऑर्डर के अकॉर्डिंग हमें अपने गुड्स को प्रिपेयर करना पड़ता है डिस्पैच के लिए, जिसमें हमें पैकिंग टीम से गुड्स को पैकिंग करवाना पड़ता है। अगर गुड्स हमारे पास रेडी नहीं है तो हम परचेज टीम से हम गुड्स को प्रोक्योर करवाएंगे, ओके। या फिर अगर गुड्स मैन्युफैक्चरिंग करना है तो फिर प्रोडक्शन टीम से गुड्स का प्रोडक्शन करवाएंगे। तो ये चीज़ हमने पिछले सेशन में जाना था। और गुड्स डिस्पैच होने के बाद हम अपने सी एच ए को बताएंगे कि गुड्स आर रेडी, ओके, और उसको कमर्शियल एंड इनवॉइस और पैकिंग लिस्ट शेयर करके अपने शिपमेंट को प्लानिंग करेंगे, ठीक है। ये चीज़ हमने पिछले सेशन में जानी थी। तो उसके बाद का प्रोसीजर क्या होता है वो हम समझते हैं, ठीक है। तो जैसे ही हमारे गुड्स डिस्पैच हो जाते हैं, हम जैसे ही गुड्स हमारे कंटेनर में लोड हो गए, ठीक है, और कंटेनर में लोड होने के बाद में जब गुड्स का हम डॉक्यूमेंटेशन प्रिपेयर करते हैं तो इसमें क्या करते हैं, जैसे ही कंटेनर हमारे फिजिकली हमारे factory में आता है सी एच ए के थ्रू ट्रांसपोर्टर की हेल्प से कंटेनर जब factory में पहुंचता है, फर्स्ट हम उसको चेक एंड वेरीफाई करते हैं कि कंटेनर ओके है कि नहीं है। उसके बाद जो कमर्शियल इनवॉइस नंबर के अगेंस्ट हमें बुकिंग मिली थी, उस बुकिंग के अकॉर्डिंग ही हम कंटेनर को स्टफ करेंगे, ओके। जैसे हमारी शिपमेंट श्रीलंका की है और हमारा इनवॉइस नंबर है जैसे five six three one two one two three one, okay. तो इस इनवॉइस के अगेंस्ट जो हमें बुकिंग नंबर जो हमारे सी एच ए ने हमें दिए हैं उसी से हम बुक करेंगे, क्योंकि जो कंटेनर बुक किया गया वो इस ऑर्डर के अगेंस्ट किया गया, तो इसी के अकॉर्डिंग ही हमारी पैकिंग टीम कंटेनर को स्टफ करेगी और उसके बाद इसको डिस्पैच करेगी, ठीक है। तो जैसे ही कंटेनर हमारे प्लांट में लगता है, हम कंटेनर को फिजिकली वेरीफाई कर लेते हैं और इसके बाद क्या करते हैं कि उसकी डॉक्यूमेंटेशन प्रिपेयर करते हैं। तो पैकिंग टीम हमें इन्फॉर्म करेंगे कि कंटेनर डिस्पैच हो गए, ओके, और वो गुड्स का पीजीआई कर देगी एसएपी में, जिससे कि हम अपने डॉक्यूमेंट प्रिपेयर कर पाएँ। तो जो एसएपी में उस डिलीवरी ऑर्डर के अगेंस्ट हम बिलिंग करेंगे और बिलिंग करने के बाद क्या होगा, वो डॉक्यूमेंट्स के प्रिंट लेंगे, ठीक है। तो कमर्शियल इनवॉइस और पैकिंग लिस्ट हमने ऑलरेडी मैन्युअली बनाई थी और एस से भी निकाल सकते हैं। तो नेक्स्ट डॉक्यूमेंट जो होगा इसमें आपका टैक्स इनवॉइस। तो ये जो वर्किंग पूरी होगी वो एक्सपोर्ट लॉजिस्टिक टीम करेगी, ठीक है। पैकिंग टीम ने अपना पीजीआई कर दिया, एसएपी से स्कैनिंग करके गुड्स को स्कैन कर दिया, ठीक है। अब डिलीवरी ऑर्डर के अगेंस्ट हम डॉक्यूमेंटेशन करेंगे। तो एक्सपोर्ट लॉजिस्टिक टीम का हम यहाँ पे वर्क ये रहेगा कि सारे डॉक्यूमेंट्स के सेट निकालने हैं, प्री शिपमेंट डॉक्यूमेंट बनाने हैं जो कि कस्टम में हमें शो करने Examination के टाइम में, वो हमारे सी एच ए करेगा। तो हमें करना क्या है, जो सेट ऑफ डॉक्यूमेंट्स हम प्रिपेयर करेंगे वो एस ए पी से प्रिंट आउट लेंगे, ठीक है। कमर्शियल इनवॉइस और पैकिंग लिस्ट पहले से हमने ले रखा है, हम लेंगे टैक्स इनवॉइस, इसके बाद ई वे बिल, ओके, और एक अनेक्चर होता है जो कस्टम का, वो फॉर्मेट उसको फिल करके देना पड़ता है, उसमें कुछ डिटेल्स होती है, आईसी नंबर, ठीक है, इसके अलावा कंटेंट नंबर, आइटम डिस्क्रिप्शंस, ठीक है, बैंक डिटेल्स, ये सारी चीज़ें होती हैं। तो ये एज पर ऑर्डर जो कस्टम के ऑर्डर से हम डॉक्यूमेंट का सेट बनाएंगे, साथ में हम उसमें चेकलिस्ट लगाएंगे जिस पे शिपिंग बिल नंबर आ गए हो, क्योंकि हमने जो चेकलिस्ट अप्रूव की थी शिपमेंट के अगेंस्ट उसके शिपिंग बिल नंबर जनरेट हो गए, तो वो सेट ऑफ डॉक्यूमेंट्स हम प्रिपेयर करेंगे, ठीक है। तो फर्स्ट डॉक्यूमेंट आपका होगा, दो डॉक्यूमेंट इंटरनल ऑफिस के होंगे जो कि गेट क्लियरेंस के लिए सिक्योरिटी factory आउट करेगी उस टाइम आपका यूज़ होंगे। उसके अलावा जो अदर डॉक्यूमेंट होंगे, checklist with shipping bill number, annexure C जो कि कस्टम का फॉर्मेट उसे फिल करके देना होता है, इनवॉइस, पैकिंग लिस्ट और टैक्स इनवॉइस, ये चीज़ें, ये डॉक्यूमेंट हम सेट बना के जो हमारा कंटेनर डिस्पैच करेंगे उसके साथ हम हैंड ओवर कर देंगे। ओके, तो हैंड ओवर होने के बाद क्या होगा, आ, हमारे कंटेनर फाइनली हमारे कंटेनर को हम सील करेंगे। डॉक्यूमेंट सील करने के बाद ही हम डॉक्यूमेंट ड्राइवर को हैंड ओवर करेंगे। तो सील कंटेनर को सील करने से पहले हमें चेक करना है कि अगर हमारे वुडन बॉक्स हैं, जैसे लाइक राइस एक्सपोर्ट कर रहे हैं, तो राइस एक्सपोर्ट में हमें Fumigation करना पड़ेगा ताकि इसमें दीमक या अन्य कीड़े ना लगे। तो Fumigation होने के बाद चेक एंड वेरीफाई कर लेंगे और उसके बाद हम कंटेनर को सील करने के बाद डॉक्यूमेंट हैंड ओवर कर देंगे। तो कुछ चीज़ों को हमें ध्यान भी रखना पड़ता है कि सीलिंग से पहले हमें चेक करना है कि जो ऑर्डर हमारा था शिपमेंट का, वो उस ऑर्डर के अगेंस्ट हमने जो इस कंटेनर स्टफ़ किया वो ओके है कि नहीं है। जस्ट लाइक ये टाइप ऑफ़ राइस है, ठीक है, किसी कंसाइनी ने हमें बासमती राइस ठीक है का ऑर्डर दिया था, तो हम उसमें बासमती राइस ही स्टफ़ करेंगे। ये चीज़ हम फाइनली जब कंटेनर को सील करते हैं उस टाइम में चेक करना होता है, ठीक है। जिस प्रकार अगर कोई केमिकल है, केमिकल का कोई टाइप है सी टाइप, सी टाइप का केमिकल हमें ऑर्डर किया गया है, ठीक है, जिम्बाब्वे से, तो जब उस कंट्री को सील करने से पहले हम जो उसके डॉक्यूमेंट हमने प्रिपेयर किए है उससे हम उसको मिला लेंगे कि हाँ ये ओके है कि नहीं है। इसके बाद सीलिंग कर देंगे और डॉक्यूमेंट हैंड ओवर करेंगे अपने ड्राइवर को हैंड ओवर कर देंगे। ड्राइवर गेट्स factory गेट से क्लियरेंस करवाएगा और कंटेनर को ले जाएगा Custom yard में, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, जो शिपिंग बिल नंबर हमने चेकलिस्ट वाले जो अटैच किए थे डॉक्यूमेंट में, उस चेकलिस्ट के बिहाफ पे कंटेनर एंट्री होगी शिपिंग यार्ड में, ठीक है। और शिपिंग बिल नंबर अगर नहीं होंगे तो वो एंट्री नहीं करने देगा, तो वहाँ पे ये एंट्री होगा। एंट्री होने के बाद में ये एक स्पेसिफिक यार्ड में जाएगा जहाँ पे इसकी Examination की जाएगी, ठीक है। तो उस टाइम हमारा सी एच ए रिप्रेजेंटेटिव वहाँ पे हमारे गुड्स का के साथ खड़ा रहेगा विद डॉक्यूमेंट्स। जब भी इंस्पेक्टर आएगा उसको चेक एंड वेरीफाई करवाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ था, हमने एक R F I D seal लगाई थी इस कंटेनर को। अगर हमारे गुड्स चेक एंड वेरीफाई हुए दोबारा तो सील तोड़ दी जाएगी और उसमें दूसरी सील लगा दी जाएगी। ओके, सील तोड़ने के बाद गुड्स को एग्जामिन करने के बाद दूसरी सील लग जाती है Custom की। ओके, तो यहाँ पे क्या हुआ, हमारी R F I D seal के अगेंस्ट हमने जो डेटा सबमिट किया था वो अपलोड हो गया था पोर्टल पे। तो कभी-कभी जैसे क्या होता है कि R F I D seal को स्कैन करते हैं तो उसके अगेंस्ट डेटा अपने आप सिस्टम में शो हो जाता है कि ये गुड्स इसमें लोड है और यहाँ जाएंगे, ये सारी चीज़ें उसमें आ जाती है क्योंकि हमने जब सील लगाई थी उसमें ये डाटा अपलोड किया था। ओके, तो यहाँ पे क्या होगा, कंटेनर Examination के टाइम में कुछ चीज़ें और भी, कंटेनर नंबर हो गया, टैक्स इनवॉइस नंबर हो गया, ऐसी कुछ चीज़ें जो कि हमने इनिशियली लेवल पे चेकलिस्ट फाइल की थी, जब वहाँ पे सबमिट नहीं हुई थी वो डिटेल यहाँ पे सबमिट होगी, तो ये ईडीआई में आपका रिफ्लेक्ट होगा। तो यहाँ से भी कुछ डिटेल आपकी शिपिंग बिल में रिफ्लेक्ट होगी, ठीक है। इनिशियल लेवल पे हमने क्या किया था, इनवॉइस के अगेंस्ट चेकलिस्ट फाइल कर दी थी और हमने अप्रूव कर दी थी, तो इनिशियल डाटा आपका ईडीआई में सेव हो गया था। बट उसके बाद में क्या हुआ था, जब शिपमेंट एग्जामिन होती है तब ये डाटा वेरीफाई हो गया, अप्रूव्ड होता है Custom अप्रेजर द्वारा, इसके बाद इसको फाइनल माना जाता है। तो Examination होने के बाद लेट एक्सपोर्ट ऑर्डर मिल जाता है और गुड्स हमारे रवाना हो जाते हैं पोर्ट ऑफ लोडिंग के लिए।
ठीक है, तो ये चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, कि जो Custom का सर्वर है उस पर डाटा आपका स्टोर हुआ है through E D I C H A ने फाइल किया, उसके बाद Examination के सारा यहाँ पे अपडेट हुआ, तो दोनों से अपडेट हो गया। अब क्या होगा, यहाँ पे हमने इसकी जो शिपिंग लाइन इंट्रक्शन जो दिए थे हमने अपने सी एच ए को, उसने अपना बी एल ड्राफ्ट बनाने के लिए जो डाटा हमसे लिया था, ठीक है, तो वो भी हमें ही देना है और इस Custom को भी हमें देना है। तो जो Custom का डाटा जो हमने दिया है वो डाटा और जो शिपिंग लाइन इंट्रक्शन के लिए जो शिपिंग लाइन को जो हमने डेटा दिया है शिपमेंट रिलेटेड, जैसे port of loading, port of item description, country, ये सारी चीज़ें बहुत दोनों चीज़ें मैच होनी चाहिए। अदरवाइज दोनों चीज़ें जब finally letter of export order जब मिलता है तो ये जो shipping custom T R six चालान जनरेट करता है और गुड्स को हैंड ओवर करता है शिपिंग लाइन को, ठीक है, और शिपिंग लाइन ई जी एम जनरेट करती है, एक्सपोर्ट जनरल मैनिफेस्ट, जो Custom में ऑटोमेटिकली सिस्टम के थ्रू अपडेट होता है। तो ये दोनों चीज़ें जब वहाँ पे चेक एंड वेरीफाई होती है और डेटा में अगर मिसमैच आता है तो फिर वहाँ पे ई जी एम एरर आ जाती है, जिसके कारण आपका ड्रॉबैक रुक जाता है और अन्य बेनिफिट, एक्सपोर्ट बेनिफिट नहीं मिल पाते हैं। तो इन चीज़ का हमें ध्यान रखना है कि दोनों डेटा जो है शिपिंग लाइन इंट्रैक्शन का प्लस चेकलिस्ट का, दोनों दोनों एक जैसे होने चाहिए। ओके, यहाँ से आपकी शिपमेंट अब रवाना हो जाएगी, ठीक है, लोड होके यहाँ से आपकी बाई एयर यहाँ से निकल जाएगी। अगर सी का है तो पोर्ट ऑफ लोडिंग से शिपमेंट सेल हो जाएगी। उसके बाद आपको एयरवे बिल मिल जाएगा और नेक्स्ट फर्दर स्टेप इसके चालू हो जाएंगे। तो सेशन का इम्पोर्टेंस यही है कि जो इन्वॉल्वमेंट रहती है, स्टेप जो इनिशियल स्टेज पे हमें क्या क्या चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है वो हमें इस सेशन में हमने जाना। So guys, thank you for watching this session, have a nice day. और इसके अगला सेशन हम जल्दी ही बनाएंगे, आप वीडियो को वॉच करते रहें और लाइक और शेयर करें ताकि इससे हमारा वीडियो सब लोगों तक पहुंचे और इसके बारे में जान पाएँ। So guys, thank you for watching, have a nice day.